हेलो स्टुदेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास एट के जोग्राफी के चैप्टर नंबर टू को जिस चैप्टर का नाम है लैंड सॉल वाटर नैच्टरल वाइटेशन और वाइड लाइफ रिसोर्स तो सबसे पहले रिकॉल करते हैं हम अपने पिछले वीडियो को कि पिछल कि बेंञें कि यह दूनिंगेंगें तुम मिध्य तरीक हैं है में हम और ही सही स्वर्स और अर्थ questionnaire कि भेश्पार होने से सब्से लक में जैसे कैसे बचा सकते हैं कि तुम्रम तरीक है अपनी वीडियो में डिसक्स किया था और अब सुम्णक का तॉपिक है वह वार्टर थी तोपिक पर लाइंड वाटर तो इस वीटों में वाटर के बारे में डिसक्स करने वाले हैं चलिए स्टार्ट करते हैं आल्ट कामारी इस इसार रियनयूबल रिसोर्स ने करें अर्थ के सब्सक्राइब का इसमें वाटर बार ऴूर्ट रहने वह कितना ज्यादा होता है ओठेवाइची पूरे 75% बाइद है इसको यूजड़ कर सकते हैं तो यूज़ नहीं कर सकते हैं तो अच्छान होता है ठीक है ओशें और शोट है तो वाटर बोडी तो अमकीन पनी होता है भुश्यक्तक्रा सेोलाइन मानाव के लिए फिट नहीं होते हैं आप्ट के तैरा। झैडलाइन सेलाइन वीस पनी होते हैं और हुमन के लिए कि मानम के लिए तेकर और तो पिश्के तो यह चैनल पर सिर्वाटर पानी पर नमकीन पर तो इस आदम के वाजाएगी उसके शरीर में पानी की कमी होने की बजाएगे ही जड़ी है ज़्यादा पानी क्यों ना पी जड़ाँ हम लोगे if 72 सेंट्र और सवन्टी ऑंकिस वाटर और और वह थैसे पर शेप एक पसेंट अब देखें तो पती होता क्या है कि अब जब कोई भी आदमी जाए नमकीन पानी पी रहे तो जो नमक है उसकी मातरा जो बड़ेगी ठीक है अब लेगे हम लोग के सरीर में जाए बहुत सारे केमिकल्स होते हैं ठीक है जिसे जो बाड़ी होता सब्सक्राइब करें टीक है तो इसने में नमक की मातरा जादा होना हो जाएगा तो भी से अफिर को बैलेंस करने की कोई को लिए ठीक है तो बैलेंस करने के लिए वो जो यह ऑटर को डैलूट करें ठीक है तो आदमी और ज्यादा पानी पी रहेगा तो आप इसे होगा गया कि उस आदमी की कमी के वज़ा से मौत हो जाएगी ठीके तो आदमी पानी के वाटर का यूज़ करें तो आदमी पानी की कमी के वज़ाचे उसके मौत हो जाएगी ठीके तो इसलिए जो जो वाटर होता है यानि कि जो सैलाइन वाटर होता है वो जो जो होते हैं उनके लिए फिट नहीं होता ठीके तो यहां दया पको क्लेर होगा और वटर उसी फिट्स होता है थेके तो अब असे है तूपज सेव improvements बचिंट कि दो प्रेशन ऐसा खुंचे सोब 74 संघ्राइब कले साओं देना फॉज घिवगी नौर्माल बाठर का मैं ऑब यह 2.7 पर सेंटीले टो चैनल फट सोब्खे पारह तेहां पहर्मी होद एन्में की बडव के एक नाम और अंटार्टिका क्या है तो आपके छो आइस होते हैं वह मांटेंश में होते हैं तो होगे तो आइस की फोर्म में होते हैं लेकिन आप ऐसा तो नहीं है वह पिलागे प्रिखेंगे आप खुच सो शकते सिवंटीफाइंट फार अन्टार्टिका में ग्रीन वैंड में तो बचा कितना तो बचा इक परगार करते हैं फोर्म घ्टेक अब कहा करते हैं और एक पर रहता है और एट्मोस्पेर तो जो ग्राउंड वाटर कहते हैं अब देखें ग्राउंड वाटर हम लोग कैसे काम या थे तो देखे आपने बहुत सब्सक्राइब करते हैं उसमें वाटर कहां चाहता है उसमें वाटर आता है अंडर ग्राउंड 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 वाटर रहता है थो बढ़ plutôt अग्रिकल्टर होते हैं ठीक्रेटर के लिए दिखतर क्या होता है क्यों पां चाहिए होता है ठीके तो उसके Works चर्फिस बाताइब िरिची प्रिफ Wii तो बिरlli sothis check इट बहुती है तो इसमार यह सनुन्धर अफ्रीक कर दो प्रकार इस होते रहते हैं और तिए नंवकी नहें पाणी और रहता है तो ज़िए रहता है उसके पानी नहीं होते हैं बनके हवा में यह सवाल आया होगा एक फेस वाटर और ये नरा वाटर तो आने दोके काम में आता है लेकिन भाब जो होता है , जो के अध्मोस पर में नुस्स पर में पॉर में जो वाधर रहता है वह बादल बनतें अब उसी बादल से क्या हुता है बारिस से भी भी बहुत जैसे कि बारिस का पानी होता है तो जल्दी ग्रोप करते है तो यह एक परस्ट वाटर जो कि यूज में रहता है और एट्मोस्फेर में रहता है तो इस तैस में जो वाटर है वह हम लोग के लिए बहुत ज़्यादा प्रीशियास है ठीक है अगर बात के पूरे अर्थ के क्या है तो इइतना एंप्रेंट इप्वाटर तो यहिस्ट्री जो है सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो इस पत करते हैं इसके उनले करते हैं अब देखें जो वाटरे हैningar वो कभी खतम नहीं होता और जो कभी बढ़ता नहीं कभी खतम नहीं होता ठीक जाने कि आज से 1000 साल पहले जितना वाटर था अर्थ पे आज भी उतने वाटर नहीं वह बढ़ा है और नहीं वह घटा है ठीक है अब देखिये लेकिन हाँ आज अवाटर इंप्योर हो रहा है तो इसलिए टो यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा के बारे में कि वाटर होता है तो कोई भी वाटर जहता है वह भी मोंवेंट करती रहता है झालिया जांगि वाटर ही तो हम जाले होता है तो आप आई हम जान लेटिन के माले जांगे कि वाटर होता है वह होता है ठीके आपे इपोप्रेट होगा ऊके तो वाटट यह वोजए होता है इपोप्रेट होता है ठीक है ना कि भाब बंता है बाब करने जाए तर दीले जी अब जब बन घुल पन अब जब बहाँ बनना स्टाट्ट हो जया थे जिए अब बादल बनता है तो कि दो हवनों से उठा लिया बादल सब्सक्राइब बादल इक बादल बन जाते हैं तो तो हवा रहत है यानि की आपने वाट मैं धूर्म हो जाते हैं कि अब बारीज होता है तो एक फिर काँज खूसरी पाने था रेखा फिर नाले जोंखने थे जाएगा तो ऐसा नहीं कि कोई भी एक ओस्टियान ने तो जो वाटर जो है आज से 1000 सल पहले तो वह वाटर जो भी तक होगा ठीक है ऐसे नहीं हो थो वाटर का विज़े एक मुवमेंट होता है ठीक है ताहिए हो जो वाटर साइकल है यह आपको यहां पर समझ में आगे होगा इसके साथ यह जो हम लोगा टॉपिक है वाटर यह कंप्लीट होता है और तो आपको कमेंट चाहिए नहीं पूछ सकते हैं मिलते आपसे नेक्स वीडियो में किसी नेक्स टॉपिक के साथ थैंक यू थैंक यू वेरी मच झाल